नमस्कार, मैं हूं प्रवीण गौतम। दोस्तों, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा और राजनाथ सिंह जैसे नेताओं के बाद आज जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल और बेहद सीनियर नेता मनोज सिन्हा को भी इस बात का एहसास हो गया, इस बात का एक्सपीरियंस हो गया कि कैमरा और PM modi के बीच कोई नहीं आ सकता। PM modi का आज कश्मीर में कार्यक्रम था श्रीनगर में, और मंच पर क्या सीन होता है जिसको लेकर मनोज सिन्हा को ट्रोल किया जा रहा है। PM modi जनता के अभिवादन की शुरुआत करते, उसके बाद क्या होता है जरा देखिए। ये PM modi अभिवादन कर रहे, पूरा झुककर, कैमरे के सामने पूरा झुककर, जैसा हमेशा वो अभिनय करते वैसा। मनोज सिन्हा को लगता है खत्म हो गया तो वो आने लगते हैं, तो PM modi हाथ से इशारा कर देते हैं। एक बार फिर देखिए आप, ये यहां पर PM modi देखिए इशारा कर रहे मनोज सिन्हा को कि आप साइड में हो जाओ, फ्रेम में मत आओ, आप बैठ जाओ साइड में। उसके बाद PM modi मंच के दूसरी तरफ जाते हैं और उसी अंदाज को दोहराते हैं, कैमरा के सामने पूरा झुककर बेहतरीन अभिनय करते हुए जनता का अभिवादन करते हैं और हमेशा मंच पर ऐसा सीन PM modi का देखने को मिलता है। मनोज सिन्हा को लगा कि एक साइड से अभिवादन कर दिया तो शायद सीन खत्म हो गया, वो फ्रेम में आने लगे, तो PM modi ने कहा कि आप जरा बैठ जाइए। अब पब्लिक मनोज सिन्हा को ट्रोल कर रही है कि देखिए इतने वरिष्ठ नेता हैं और PM modi ने कैमरा के फ्रेम में आने से रोक दिया। लेकिन दोस्तों, अक्सर आप देखते होंगे कि ऐसी ट्रोलिंग PM modi की होती रहती है, पहली बार किसी नेता के साथ ऐसा नहीं हुआ है। PM modi जब भी कहीं जाते हैं तो उस राज्य के मुख्यमंत्री हों या उपराज्यपाल हों, हमेशा जो मेन सीन होते हैं उसमें अकेले रहना पसंद करते हैं। उनके ऐसे वीडियो बनाए जाते हैं ताकि भविष्य में विज्ञापनों में उनका इस्तेमाल किया जा सके। अब चुनाव नजदीक आ रहा है तो आपने देखा होगा कि कई बार फ्लाईओवर का किसी का उद्घाटन करते हैं तो फ्लाईओवर पर टहलने लग जाते हैं, कई बार किसी सुरंग का उद्घाटन करते हैं तो उसमें भी दूर तक टहलते हैं अकेले फ्रेम में। तो पब्लिक हैरान रह जाती है कि PM modi हमेशा अकेले क्यों रहते हैं। तो अब चुनाव नजदीक आ रहे हैं तो उन वीडियोस का इस्तेमाल किया जा रहा है विज्ञापन बनाने के लिए। PM modi सिंगल हीरो की तरह नजर आ रहे हैं कि देखिए देश में किस किस तरह का विकास PM modi ने किया है। तो विकास पुरुष वाली जो छवि है उसमें PM modi सिंगल फ्रेम में हो, ऐसे वीडियो ढूंढने में फिर बीजेपी IT cell को आसानी रहती है। इसीलिए PM modi भविष्य को ध्यान में रखते हुए अकेले फ्रेम में रहना पसंद करते हैं, चाहे वो मंदिर में जाएं, चाहे फ्लाईओवर का उद्घाटन करें, चाहे किसी राजनीतिक रैली में जाएं। और कई बार माला में आने को लेकर भी नेता ट्रोल हो जाते हैं, जैसा आपने देखा होगा कि राजनाथ सिंह और जेपी नड्डा को साइड में कर दिया गया था। इतनी बड़ी माला थी, अमूमन बहुत सारे नेताओं को पहनाई जाती है, लेकिन बीजेपी में PM modi सिंगल हीरो रहना पसंद करते हैं। हां, बाहर के नेताओं को जरूर सम्मान मिल जाता है। ये बात आपने कई बार नोट की होगी कि बीजेपी के जो बड़े-बड़े नेता हैं, किसी जमाने में जो PM modi के बराबर के कद के माने जाते थे, उनको वो सम्मान नहीं मिलता जो सहयोगी दलों के नेताओं को मिल जाता है। खासकर जो पाला बदल कर आते हैं, जैसे नीतीश कुमार को माला में आने का सौभाग्य मिल गया था। नीतीश कुमार भी PM modi को की आदत को समझते हुए, जब PM modi थोड़े दिन पहले बिहार गए थे तो माला के अंदर आने को तैयार नहीं हो रहे थे। उन्हें लगा कि राजनाथ सिंह और जेपी नड्डा को थोड़े दिन पहले साइड में रहने को इशारा किया गया था, तो PM modi माला में अकेले रहना पसंद करते हैं। तो और नीतीश कुमार भी नहीं आ रहे थे, लेकिन PM modi ने हाथ पकड़कर अंदर खींच लिया कि आप इस सम्मान के हकदार हैं। वो अलग बात है कि कुछ दिन पहले PM modi कहते थे कि नीतीश कुमार जैसे नेता महिलाओं के बारे में ऐसा अश्लील बयान देते हैं और दुनिया में देश का नाम खराब करते हैं, लेकिन साथ में आने के बाद पूरा मान सम्मान दिया PM modi ने। दोस्तों, आप PM modi और कैमरा के इस अटूट प्रेम को लेकर क्या सोचते हैं, जहां वरिष्ठ नेताओं को बेवजह कई बार ट्रोलिंग का सामना करना पड़ जाता है, जैसा कि मनोज सिन्हा के साथ आज, आज हुआ। कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। साथ ही अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।